हेलो दोस्तों, hello and welcome to the channel. कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से मेरे पास जो लोग आ रहे हैं वो ये शिकायत करते हैं, मैम बहुत इनर वर्क कर रहे हैं लेकिन अभी भी जो है कुछ खास फ़र्क नज़र नहीं आ रहा है हमारे आ, अंदर हमको। तो दोस्तों ये बता दूं आपको कि अभी टाइमलाइंस चेंज हो रही हैं, ठीक है, आप सबने सुन रखा है टाइमलाइन स्प्लिट हो रही हैं, ठीक है, और बहुत ज़रूरी है कि आप जो है वो फाइव डी में ही स्थित हों, और वो वैसे भी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि जितना हार्ड वर्क आप लोग कर रहे हैं तो वो अपने आप से ऑटोमेटिकली स्प्लिट होगा और आपको खुद क्लियरली वो अभी नहीं तो थोड़े टाइम बाद फील हो जाएगा, ठीक है। There is a major major change in the जो भी कॉस्मिक एनर्जीज हैं उनमें बहुत ज़्यादा चेंज है और आने वाला है और आगे के टाइम में और ज़्यादा आएगा, ठीक है। सब अपने अपने डायमेंशंस में जाएंगे, ठीक है। तो अभी आज मैंने सोचा मैं कुछ छोटी छोटी बातें करूं आपके साथ अपने एक्सपीरियंसेस के बारे में, so that you can understand कि आपका इनर वर्क आप पे कितना वर्क कर रहा है और आप अभी जो हैं किस स्टेज पे हैं या किस स्टेट में हैं, ठीक है दोस्तों। तो अभी दो दिन से मैं वीडियो नहीं बना पा रही थी क्यों क्योंकि मेरे यहाँ पे बहुत ज़्यादा वीडियो तो बन रहा था बट वो ना आ, या तो कट हो जा रहा था या फिर जो है अपलोड नहीं हो पा रहा था, so due to the network problems, because ना आ, मेरे वाले एरिया में बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, ठीक है, वेदर बहुत ज़्यादा रफ़ है। तो आ, यहीं से बात पिक करती हूँ सबसे पहले, ठीक है। आ, मैं आ, मेरे मुझे ही ले लीजिए, ठीक है। जब मैं अवेकनिंग से पहले आ, या जो भी इनर वर्क से पहले कह लीजिए, बल्कि अवेकनिंग से भी पहले से इनर वर्क से पहले, आ, तो you know what, बारिश बहुत सुहानी होती है, मौसम बहुत सुहाना होता है, हरियाली, ठीक है, ये सब चीज़ें एक साइड, लेकिन जो आ, हर वक्त जो बारिश होती रहती थी, यानी कि आ, मुझे इरिटेट कर देती थी, ठीक है। I didn't like this type of ये जो कीचड़ विचड़ हो जाता है और रोड पे हम लोग जाते हैं और पानी भरा होता है और मतलब ये बहुत मेरे लिए इरिटेटिंग होता था। आ, बारिश के जो ये कह लीजिए आपकी जो साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं ना, वो बहुत ज़्यादा जो है मुझे इरिटेट कर देते थे, ठीक है। अब देखिए भाई वेदर तो वेदर है ना, वो तो जितना बरसना है उतना बरसेगा, जितना होना है उतना होगा। तो समटाइम्स हम ना जो चीज़ में हमको नहीं भी रिएक्ट करना होता है वहाँ भी हम रिएक्ट कर रहे होते हैं, ठीक है। तो अभी क्या होता है कि ऐसे पहचान सकते हैं आप भी अपने आप को, ठीक है। अभी तीन दिन से लगातार इतनी बारिश हो रही है, इतना ज़्यादा गंदगी भी है, ठीक है। तो मतलब पहले हर चीज़ बारिश से के जो साइड इफ़ेक्ट होते थे ना, बाद में जो चीज़ें होती थी तो वो मुझे बहुत ज़्यादा ना परेशान करती थी। मतलब मुझे वो सफाइयाँ वगैरह और ये जो मतलब काम फैल जाता है, गंदगी वगैरह, तो ये मुझे बहुत ज़्यादा इरिटेट करता था। लेकिन अभी मैं नोटिस करती हूँ कि आफ्टर बैलेंसिंग, अभी भी नहीं कहूँगी, आफ्टर बैलेंसिंग, जब से मेरा बैलेंसिंग टोटली हो गया, ठीक है, and I can feel myself in peaceful state ना, तो तभी से ऐसा है कि it is just a normal thing for me, है ना। ये मेरे लिए अब एक सिर्फ एक नॉर्मल थिंग है, ये कुछ भी कुछ भी मुझे इफ़ेक्ट नहीं करती है, ठीक है। You don't you won't believe कि मैं तीन दिन से मैं वीडियो भी अपलोड नहीं कर पा रही हूँ, तीन दिन से मुझे नेटवर्क प्रॉब्लम्स भी आ रहे हैं, but it's all right, it's all right for me, ठीक है। क्यों? क्योंकि हर चीज़ जो है वो बस अब ये एक्सेप्टेंस आ गया कि ओके हर चीज़ राइट टाइम पे होती है, ठीक है। तो मतलब बिल्कुल भी हर चीज़ से आपको इरिटेशन होना बंद हो जाएगा। जो आप नॉर्मली फील करोगे ना कि जैसे मान लीजिए किसी किसी दिन घर में काम ज़्यादा होता है, ठीक है, हम पे बहुत सारे ड्यूटीज़, किसी किसी दिन होता है ना ऐसा, तो हम लोगों को वो काम भी करना है, वो परफेक्टली भी करना है, और हम इरिटेट भी हो रहे हैं कि हमको ये करना है। अब भी सुकून हो जाएगा, मैं कर लूँगी, ठीक है, I I can do anything, ये वाला जो है आपका स्टेट आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ से आप पहचान सकते हो कि you are totally balanced, ठीक है। और जब कुछ चीज़ आपको आसपास की इरिटेट नहीं करती है ना, ठीक है, तो आपको बहुत जो है सुकून फील होता है, ठीक है। और आप ना बस ठीक है हैप्पी गो लकी में रहते हैं, तो वो ना मतलब वो वाला जो स्टेट होता है, तो समझ लीजिएगा यही आपका बैलेंसिंग है, ठीक है। बैलेंसिंग का मतलब ये नहीं है कि आप कोई साधु संत बन के एकदम आपके पीछे एक वो जो बन जाएगा गोल घेरा और ये हो जाएगा, है ना। ऑरा का फ़र्क पड़ता है, वो मना नहीं कर रही हूँ, लेकिन आपको जो फ़र्क इस थ्री डी में दिखाई देगा अपने अंदर, तो हमेशा मैं इसीलिए कहती हूँ कि वापस जाइए अपनी लाइफ पास, अपनी जो पिछली बीत चुकी लाइफ है उसमें वापस जाइए, और जब उससे आप अपने आप को कंपेयर करोगे ना तो आपको पता लग जाएगा। सेम इंसिडेंट एक और बताती हूँ आपको कि कहाँ से आप जो है अपने आप को परख सकते हो, ठीक है। तो आ, पहले बिफोर बैलेंसिंग ना, I use to then also I use to pamper myself ना, क्योंकि जैसे मेरा बर्थडे आया है तो कुछ मुझे लेना है। अभी आपको पता है थोड़े दिन पहले मेरा बर्थडे निकला है, तो आई मतलब वो दुनियावी चीज़ें जो है वो बड़ी अंदर तक जो है ऐसे थोड़ी देर के लिए सेटिस्फेक्शन देती थी कि हाँ मैंने ये ले लिया अपने लिए, ठीक है चीज़। अभी जो मेरा बर्थडे निकला है तो always I use to treat myself ना, अपने आप को जो है पैम्पर करती हूँ, ट्रीट करती हूँ, ठीक है, हमेशा से ही, हमेशा से रहा है ये मेरा। बट अभी क्या होता है, जब भी मेरा अभी ये जो बर्थडे आया था तो I went to the market और मतलब मुझे मुझे ऐसा था, मतलब मैं सोच रही थी कि मैं अपने लिए कुछ लूँ। ओके, घर में भी सब लोग बोलते हैं ना कि अपने लिए कुछ ले लो, ठीक है, तो when they were asking me ना कि तुमको क्या चाहिए, because देंगे तो सही ना, लेकिन तुमको चाहिए क्या। तो जब आप मतलब जब मैं कपड़ों के बारे में सोचूं तो मुझे वो भी नहीं चाहिए, फुटवेयर मेरे पास है, मतलब आप एक ऐसी स्टेट में आ जाते हो कि वो आपको ना नीडीनेस और वांटिंग की एनर्जी नहीं रहती है ना। बहुत से लोगों के पास बहुत अलमारी भर भर के कपड़े होते हैं, बट स्टिल they want, कोई भी न्यू प्रिंट देखा है, न्यू फैब्रिक देखा है तो बस लेना है, नई कोई चीज़ देखी है तो बस लेना है, वो मेरे कलेक्शन में आ जाए। तो that collect, वो जो कलेक्ट करने का जो आपका वो जो होर्डिंग करने का जो आदत होती है ना, होर्डिंग जो है, जो लोग नहीं समझ पाते उनको बताती हूँ, ढेर लगाने की, ठीक है। तो ढेर पे ढेर लगाते जाने की ना, बस वो चाहे चीज़ हम साल भर यूज़ भी नहीं कर रहे हैं ना, बट आपको एक आदत होती है, एक एकदम इंस्टेंट होता है कि नहीं मुझे लेना ही है, ठीक है। तो ये चीज़ पहले मुझमें भी होती थी, कोई चीज़ नज़र में उतर चढ़ गई है बस तो बस वो, वो लेनी ही लेनी है, ठीक है। लेकिन अभी आई वो सो सरप्राइज्ड मेरे पिछले कई बर्थडे से मुझे जब कोई पूछता है, सब लोग पूछते हैं ना मुझे कि जब भाई कुछ देना तो है ही, तो तुम खुद ही बता दो कि तुम क्या, मतलब क्या दें हम जो कि तुम्हारे काम आ सके चीज़, ठीक है। या फिर आ, मैं खुद अपने लिए, मुझे एक भी चीज़ ऐसी याद नहीं आती जिसकी मेरे पास कमी हो, ठीक है, जिसकी मेरे पास, समझिएगा इस बात को, यहाँ पे ये बात नहीं है कि आ, आ, मैंने अपने आप को जो है मतलब तो अभी भी मैं अप टू डेट रहती हूँ, बिल्कुल अच्छे से रहती हूँ अपने आप को, लेकिन आ, कुछ चीज़ की कमी फील नहीं होती है कि ये चाहिए कि नहीं, पर्स चाहिए कि फुटवेयर चाहिए कि नहीं मुझे कपड़े चाहिए, <clears throat> चलो और मैं ले लूँगी ना, क्योंकि लोग दिला रहे हैं ना, मतलब आपके आसपास के लोग दिला रहे हैं, वो अपनी खुशी से दिला रहे हैं, तो बट नहीं वो दिला रहे हैं डजेंट मैटर, मुझे चाहिए नहीं, मतलब ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये वाला आपका स्टेट आ जाता है, ठीक है, ये कहलाती है संतुष्टि, ठीक है, satisfaction. You are satisfied in yourself, you are happy with yourself, जो भी है आपके लिए बहुत है वो। और ये कोई कॉन्शियसली नहीं करती है, मैंने मतलब मैं अपने बारे में बता रही हूँ, मैंने तो कॉन्शियसली नहीं किया, आ, ये अपने आप ही है, पता नहीं कहाँ से अंदर से एक आ गया है सेटिस्फैक्शन कि मतलब सब कुछ है, डजेंट मैटर कि कोई और मेरे ऊपर खर्च रहा है तो इसका मतलब it, it, it इसका मतलब it doesn't mean कि जाओ और कुछ ले लो अपने लिए बस। तो वो वाला जो एक आपको सेटिस्फेक्शन आता है तो मैं मैं खुद को ही ऑब्ज़र्व करती हूँ। पहले ऐसा होता था कि मैं ले लेती थी, ठीक है? आ, मुझे रहता था मैं खुद को भी देती थी अपने आप को भी देती थी और कोई मुझे देता था गिफ्ट तो भी मुझे बहुत खुशी होती थी। अभी खुशी वही बराबर होती है जिन लोगों ने गिफ्ट करना था उन्होंने फिर भी अपनी मर्ज़ी मर्ज़ी से ला के दिया मुझे जो कुछ भी था। But when they asked me ना then और ये मैंने जब खुद को पूछा कि मैं अपने लिए क्या लूँ मुझे समझ नहीं आया कि मैं अपने लिए क्या लूँ क्योंकि uh, कोई चीज़ की कमी फील नहीं होती है अब ठीक है? बल्कि अब जो कुछ भी है उसके लिए शुक्रिया है, बहुत ज़्यादा शुक्राना मतलब मेरे मेरे पास तो पहले ही इनफ से ज़्यादा है। आ, तो ये वाला आपका स्टेट आ जाता है, ठीक है? जीना आप बंद नहीं करते हो, इसको उल्टे वे में मत ले जाइएगा आप ना, जीना आप कभी भी बंद नहीं करते हो, ठीक है? बैलेंसिंग का मतलब ये नहीं होता है, बल्कि आप पहले से ज़्यादा निखर जाते हो, ठीक है? फिर नेक्स्ट है ये थोड़ा सा ऐसा है जो कि आपको आप में से बहुत सारे लोग रेजोनेट करेंगे, ठीक है? ये मेरे साथ भी हुआ। आप बिफोर अवेकनिंग ना बिफोर अवेकनिंग नहीं ड्यूरिंग अवेकनिंग आप वेट पुट ऑन कर लेते हो, ठीक है? आपकी स्किन ख़राब हो जाती है, आपकी चीज़ें ख़राब हो जाती हैं मतलब आप जो है आपका ओवरऑल जो लुक है वो आप देखते हो कि काफ़ी ज़्यादा जो है बर्बाद हो चुका है ना, पहले जैसा आप रहते थे, जो हुआ करते थे, ठीक है? तो you will notice ना after balancing when you come into the balance state तो you will notice कि ऑटोमेटिकली आपका स्किन से लेके uh, uh, आपके बालों से लेके आपकी हर चीज़ जो है आपका वेट गेन अगर हुआ था तो ऑटोमेटिकली वेट लॉस होना होगा, ठीक है? ऑटोमेटिकली आपका होना स्टार्ट हो जाएगा। आपको लगेगा कि you are आप फिट हो रहे हो, ठीक है? आप वापस फिटनेस की तरफ आ रहे हो। और एक वो जो जील एंड एंथुजियाज्म होता है ना लाइफ को, ज़िंदगी को जीने का जज्बा, मतलब आप अपने लिए अच्छा फील करने लगते हो, ठीक है? आप खुद से बड़ा अच्छा फील होने लगता है, आपको ऐसा लगेगा सडनली आप पे हर चीज़ जच रही है। तो ये चीज़ भी होती है और ज़रूर होती है, ठीक है? और क्योंकि बहुत सारे लोग बहुत हार्ड वर्क कर रहे हैं इनर वर्क, तो वो बहुत सारे लोगों ने बहुत सारा इनर वर्क किया है, कर चुके हैं, तो उन्होंने सर्टेनली सर्टेनली ये बात नोटिस की होगी अपनी लाइफ में, ठीक है? तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपका जो कुछ भी बर्बाद हुआ था, मान लीजिए आपने वेट गेन कर लिया था, आप समटाइम्स होता है ना कुंडलिनी अवेकनिंग होती है तो ओवर ईटिंग करता है बंदा, तो वो सब हैबिट्स अपने आप छूटती जाएंगी, आपको पता भी नहीं चलेगा। और ये इतना यूनिवर्स की सबसे बड़ी खूबसूरत चीज़ पता क्या है, हर चीज़ इतना स्मूथली होती है। After you start working on yourself ना, वो बस उठा पटक तभी तक होती है जब तक आप खुद पे जिद पे अड़ते हो, यूनिवर्स से मतलब फ्लो के अगेंस्ट जाते हो और अपने उसको एक्सेप्ट करने में आपको जब तक दिक्कत हो रही होती है अपने सच्चे स्वरूप को, सही स्वरूप को, तब तक ही आपको प्रॉब्लम्स होती है। आफ्टर that ना you will notice कि बहुत स्मूथ जा रही हैं चीज़ें। यूनिवर्स की सबसे बड़ी खूबसूरती ये है कि जब आप उनके साथ अलाइनमेंट में आ जाते हो ना, चीज़ें इतनी खूबसूरत हो जाती हैं और इतने खूबसूरत तरीके से परफॉर्म होती हैं कि आपको जो है पता भी नहीं चलता कि आपकी कोई मतलब प्रॉब्लम नाम की आपको चीज़ नहीं रहती है, ठीक है। अगर आप पहले जब हम सोचते थे तो प्रॉब्लम प्रॉब्लम प्रॉब्लम, यहाँ प्रॉब्लम वहाँ प्रॉब्लम, इसके साथ प्रॉब्लम वहाँ प्रॉब्लम, <laughs> ठीक है। लेकिन ना अब आप याद करोगे ना, आपको प्रॉब्लम याद ही नहीं आएगी। वो अभी भी वो लोग वैसे ही हैं, ठीक है, ये वो लोग चेंज नहीं हुए, सिचुएशंस भी वैसी ही है, सब कुछ वैसा ही चल रहा है थ्री डी में, but you you can't notice any problem in your life. आप अपनी लाइफ में वो प्रॉब्लम नोटिस नहीं कर सकते। अभी जैसे कल की ही बात बताती हूँ आपको, ठीक है। थोड़ा सा एक मेजर डिसीजन था, ओके, कुछ मेजर डिसीजन था, तो I was like कि uh, मैं अपनी खिड़की के मतलब खिड़की की साइड देख रही थी और बाहर देख रही थी। मेरी खिड़की मेरा सबसे प्यारा जो है आ, मतलब मुझे सबसे प्यारी चीज़ लगती है, एक साइड में खिड़की है, वो छोटी सी, छोटी है, लंबाई में है, लेकिन उससे जो है मुझे क्लियरली बाहर जो है सीधा सीधा आसमान दिखता है ना, तो मुझे वो बहुत बहुत वो मतलब मुझे सबसे, जब कभी मुझे अच्छा फील नहीं होता मैं वहाँ आती हूँ, ठीक है। जब कभी हल्का सा लगेगा ना कि कहीं पे थोड़ा सा कसमकश है, तो फिर मैं वहीं वहाँ पे मुझे अच्छा लगता है। मैं अपने आंसर्स, जब एक स्पेस होती है ना सबकी, तो हम वहाँ पे, तो I was like, और आप मानेंगे नहीं कि उसमें नेट भी लगा हुआ है, मतलब जाली वाली खिड़की है, ऐसे ओपन खिड़की नहीं है, ठीक है। <clears throat> मैं अपने रूम में आई और मैं बाहर देख रही हूँ और आसमान की तरफ, और मैं सोच रही हूँ कि इस मामले में मुझे क्या करना चाहिए, ठीक है, यानी मतलब क्या करूँ मैं, ठीक है, क्योंकि दोनों ही चीज़ मुझे सही लग रही है, तो उसमें से क्या सही है क्या। समटाइम्स ऐसा होता है ना, आपको दोनों ही, दो बात होती है आपके सामने और दोनों ही सही लग रही हैं, और फिर आप सोच रहे हो कि बट दोनों में से सही क्या है, क्योंकि चीज़ तो आपको एक ही मतलब डिसीजन तो आपको एक ही लेना है ना। तो I was standing और एंड सडनली एक मतलब मैं बिल्कुल खो गई ना देखते देखते, क्योंकि मैं उस सोच में थी थोड़ा सा। तो <clears throat> आ, ये जो हमारा आइज़ का कॉर्नर होता है ना, आई का कॉर्नर बिल्कुल जहाँ पे फॉरहेड होता है जस्ट ऊपर, ये आई का जो कॉर्नर होता है किनारा बिल्कुल, वहाँ पे ना एकदम से एक, एक छोटी सी बटरफ्लाई आई और ना टकराते हुए निकली, मतलब बिल्कुल टच करके हल्का सा टच हुआ और फिर उसने भी अपनी दिशा बदल ली। वो ऐसा लगा जैसे मान लो वो टच हुई है, बट मतलब यहाँ पे मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ कि आज आफ्टर बैलेंसिंग ना you start understanding the science of universe कि यूनिवर्स आपको क्या समझाना चाह रहे हैं, ठीक है, आपको क्या uh, बताना चाह रहे हैं, ठीक है। एंड that exactly उस टाइम पे मैंने ये बोला था, मैंने कहा भगवान जी क्या चूज़ करूँ, समझ मतलब क्या करना है समझ नहीं आ रहा, ठीक है। और उसी वक्त वो बटरफ्लाई आई और मुझे टच करके निकली, ठीक है, मेरे बिल्कुल पास से निकली है आईज़ के कॉर्नर के। तो मेरा ध्यान भटक गया एकदम से ना, एकदम से हमको ऐसा होता है ना क्या आया एकदम से, तो मैंने देखा तो बटरफ्लाई थी। But suddenly I got my answer ना कि ये कुछ प्रॉब्लम है ही नहीं, ठीक है, ये कुछ प्रॉब्लम है ही नहीं। You can take, मतलब जो आपका इंस्टिंक्ट बोल रहा है, क्लिक होता है आपको एकदम से, वो आप कर लो। और जैसे ही मेरा ध्यान भटका, मैंने फिर उस पर दोबारा गौर नहीं किया उस बात पे, ठीक है। मैं अपनी वो खोई हुई स्टेट में से निकल आई और मैंने फिर मैं इधर उधर अपना उसमें लग गई, ठीक है, चीज़ें करने में। और थोड़ी देर बाद आ, मुझे पहली जो चीज़ दिमाग में आई, मैंने उस पर उसको जाके और बता दिया कि ये करना है, ठीक है, मुझे ये करना है। तो it is so easy, universe के साथ इतना स्मूथ हो जाता है, ओके। तो और <clears throat> यूनिवर्स जब आपको कोई साइन देते हैं ना, वो कभी भी कभी भी आपके लिए बुरा नहीं हो सकता, गलत नहीं हो सकता, वो आपके अच्छे के लिए होता है, ठीक है। तो जैसे ही यूनिवर्स आपको साइन देते हैं ना, आपको समझ आ गया ना, this this is the sign, click एकदम से बस वो आपको हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद कोई कश्मकश नहीं रहेगी, उसके बाद कोई क्वेश्चन आंसर नहीं रहेंगे, ठीक है, आपके अंदर। तो ये कुछ साइन होते हैं आपके बैलेंसिंग के। बस देखो क्या हुआ, एक छोटी सी बटरफ्लाई आई, उसने मुझे ये बताया कि एवरीथिंग is okay, ठीक है, ओके। तो यहाँ से आप समझ सकते हो कि मैं आपको क्या समझाना चाह रही हूँ, ओके दोस्तों। तो ये थी कुछ चीज़ें बैलेंसिंग के बारे में, ठीक है ना। तो आप किस तरह से अपने बैलेंसिंग को जज कर सकते हो, देख सकते हो, जज नहीं, सॉरी गलत वर्ड बोल गई, जज तो करना ही नहीं है लाइफ में, हाँ कट <laughs> ठीक है। आप किस तरह से अपने आप को देख सकते हो, ठीक है, सिंपल देख सकते हो, अपने आप को ऑब्जर्व कर सकते हो कि आपका इनर वर्क कितना वर्क किया है, आपका कितना बैलेंसिंग हुआ है, ठीक है। तो this was the video for today. छोटी छोटी हल्की हल्की बातें, इनसे आप बहुत कुछ सीख सकते हो। Thank you so much, okay, bye.